स्वागत है इस वीडियो रिकॉर्डिंग में। मैं इस वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको कीटोसिस और मिल्क फीवर के बारे में बताऊंगा। मतलब ऐसा होता है कि ब्याने के बाद पशु एकदम लेट जाता है। जैसे मिल्क फीवर में तो ये होता है कैल्शियम की कमी हो जाती है तो हार्ट चलना बंद हो जाता है, कम हो जाता है, धीरा हो जाता है। निश्चित रूप से पशु जो है वो लेट जाता है और आप उसे बिठाने की कोशिश मत करिए। वो जो है कीटोसिस में ये होता है कि जैसे जानवर ब्याता है तो जो ड्राई पीरियड में मतलब उसका जो आप उसे अधिक खाना देते हैं वो फैट में कन्वर्ट हो जाता है। और उसमें तीन काम और होते हैं ड्राई पीरियड में। उसकी इम्यूनिटी बढ़ जाती है, उसके खुर ठीक हो जाते हैं, उसका डाइजेशन ठीक हो जाता है और उसका र्यूमन भी ठीक हो जाता है। तो वो तो इसलिए बड़ा ज़रूरी है। कल ही मेरे पास आया था साहब, वो पता नहीं था मेरी गाय ब्याह गई। अब ब्याह गई, आपने ड्राई नहीं किया तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो ड्राई आप कर देंगे तो उसमें फैट जो है जमा हो जाती है। यही फैट जो है जब गाय ब्याती है तो दस लीटर बारह लीटर दूध दे रही है, वो कहाँ से देगी? वो ये होता है कि उसका फैट जो है वो कन्वर्ट होता है, फैट जो है ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। ओके, तो इसमें बहुत से पशु मर भी जाते हैं गांव में अगर वो और एकदम वो अगर कैल्शियम या ग्लूकोज दे दे। जैसे जो जो कुछ भी बाज़ार में मिलता है उसमें कैल्शियम और ग्लूकोज दोनों ही होते हैं, तो कीटोसिस और मिल्क फीवर दोनों को ही कवर कर लेते हैं। मैं यहाँ पे आपको बस ये सूचित कर रहा हूँ कि आजकल बाज़ार में कुछ ऐसे ऐसे वो बोतलें भी अवेलेबल है, जैसे ट्रांसमिक्स है और मेटाबोलाइट है और स्पीड के नाम से भी आ रहा है। तो देखिए मैं ये बता रहा हूँ कि ये ट्रांसमिक्स है, इसमें जैसे ही आपके बच्चा होता है एक बोतल पिला दीजिए। ट्रांसमिक्स जो है एक बोतल पिला देंगे आप, तो उसके बच्चा होने में भी आसानी होगी। जब बच्चा हो रहा है तभी पिला दीजिए एक बोतल, तो इसका फैट से ग्लूकोज बनना लगेगा, फिर जेर भी गिर जाएगी उसकी, डॉक्टर की भी इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नहीं तो वैसे आप माइफिक्स की बोतल और वो एक दो कैल्शियम की बोतल वगैरह रखिए अपने पास।
क्योंकि अगर डॉक्टर साहब आ गए, रात का वक्त है, अब बोतल नहीं है तो आपका पशु जो है मर सकता है। तो इसमें मतलब ये क्या है, ये शरीर की सब आवश्यकताओं को पूरा करता है, जेर जेर को गिराता है, पहली बात तो ये है। और कैल्शियम की कमी है जिसकी वजह से मिल्क फीवर हो जाता है, हार्ट बंद होने लगता है, तो उसको भी करता है। और दूध भी प्रचुर मात्रा में पैदा करता है। ऐसा होता है लोग कहते हैं कि साहब अभी पूरा मत काढ़ो, अभी दूध मत निकालो, तो ऐसा कुछ नहीं, आप दूध पूरा निकालिए। आप जब तक दूध नहीं निकालेंगे तब तक वो दूध बनेगा नहीं और ना उससे प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। दूध निकालिए, उसको ट्रांसमिक्स पिला दिए। बहुत से लोग ये भी करते हैं कि ब्याने के बाद उसका दूध भी पिला दिया, अरे उससे एसिडिटी हो जाएगी भाई, आपके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो ये है कि आप उसको दाना वाना दीजिए डिवाइडेड डोजेज़ में, और उसको ट्रांसमिक्स अगर आप पिला देंगे या मेटाबोलाइट पिला देंगे या स्पीड है तो आपको बोतल चढ़ाने की ज़रूरत नहीं होगी। मैंने वैसे ये भी देखा है कि अगर आपका पशु बीमार हो जाए और उसके बाद वो जो है दूध कम कर दे तो आप इसको 150 एम एल अगर रोज़ रोज़ देंगे तो वो फिर दूध पे आ जाता है। तो ये कीटोसिस और उसके बारे में था, ये मैंने आपको बताया कि इसको ट्रांसमिक्स की बोतल को अपने पास अवश्य रखिए। और मैं किसी उसका एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ, पर मतलब ये है कि ये चीज़ मैंने अपने पशुओं में देखा बहुत कारगर है। मेटाबोलाइट भी है उसका, फिर बैक का जवाब दीजिए इसको। मेरा आ, मेरा जो है ये डेयरी स्कूल भी है जिसमें हम ट्रेनिंग भी देते हैं, ऑनलाइन ही देते हैं। उसमें आप हमारे उनसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे डायरेक्टर साहब हैं उसके ट्रेनिंग के, राठौड़ जी हैं, राकेश राठौड़, जिनका टेलीफोन नंबर जो है triple nine seven eight eight nine तीन सौ बाईस है। आप इनसे संपर्क करके और ऑनलाइन कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी ट्रेनिंग जो है वो कस्टम मेड है, आपकी जैसे ज़रूरत है, आप जिस जगह से हैं उस जगह से। दूसरी बात मैं ये भी सूचित कर दूँ कि मैं पढ़ाता रहा और मैं रिटायर हो गया था 2004 में, पर मेरी अब भास्कर शर्मा जी के संग एम्ब्रियो लैब है, उसमें मैं वेटरनेरियन को एम्ब्रियो ट्रांसफ़र की ट्रेनिंग देता हूँ। तो कोई वेटरनेरियन है, बी बी एस सी है, रिटायर हैं या जॉब नहीं मिल रही है तो आ जाए, मैं उनको ट्रेनिंग दे दूँगा, संपर्क कर लें।
Embryo ट्रांसफ़र का नया फील्ड है और इसकी काफ़ी डिमांड बढ़ती जा रही है। तो हम लोगों के पास शर्मा जी के पास, भास्कर शर्मा जी के पास वो एनिमल्स भी हैं, आप उनसे भी संपर्क कर सकते हैं। Eight two seven nine eight पैंतीस पचहत्तर दो। तो चाहे भास्कर शर्मा जी को कांटेक्ट करिए, चाहे मुझे कांटेक्ट करिए, पर मैं ये जो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र की सेवा है निःशुल्क ही देता हूँ। आप इसका लाभ उठाएं। अगर आप ऑनलाइन भी इसके बारे में कुछ पूछना चाहते हैं, पूछें, आप अवश्य पूछें। धन्यवाद, आपने सुना। मेरा टेलीफोन नंबर eight nine eight nine seven nine seven four eight six eight six है। धन्यवाद, आप कभी भी पूछ सकते हैं।